इसका मीनिंग समझाते हैं मैं आपके टास्स देता हूं छोटा सा रेडी वो टास्स पूरा करना है आप लोगों ने टास्स के आपके बस 4 डिजिट्स ले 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 थे हम 1, 7, 3, 9 इससे 2 डिजिट नमबर बनाके दिखाओ जितने बन सकते हैं इन 4 डिजिट्स का यूज़ करके 2 डिजिट्स बनानी है condition बस यह कि repeat नहीं करना यानि जिससा है double 1 नहीं ले सकते है, double 7 नहीं ले सकते है ऐसा है, 2 डिजिट्स नमबर बनानी है बनाऊ जल्दी से देखते हैं कितने बना सकते हो race लगाते हैं आप कर रो रो अरे 2 डिजिट, 17, 71, करो करो जल्दी से देखते हैं, 13, 31, 73, 37, 79, 97, 19, 91, 39, 93, अरे किस इतने बने सबके, कितने बने, काउंट करो, 10, 12, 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 सकते हैं कितने numbers बनेंगे बहुत जादा हो जाएगा राइट तो अब हम स्टैप्टर में यही चीज सीखेंगे कि कैसे हम निकालेंगे हमाँ पास total choices कितनी हम total कितनी selection या arrangement कर सकते हैं फोड़सी बात समझा ही yes or no तो यही इस टैप्टर में चलेगा कि कैसे हम निकालें कि कितने हमाँ पास arrangements हो सकते हैं अब इसको समझाने के लिए मैं पहले exercise pick करता हूँ exercise के question number 1 पढ़ी है क्या कहता है exercise 7.1 इसको हम करेंगे fundamental principle of counting से fundamental principle of counting हाँ अब notes के लिए आपने नोट्स के लिए आपने pages चोड़ने हैं बहुत चारे दो एक छोटा सा मैं आपको meaning explain करना चाहता हूँ एक वोड़ा तो permutation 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 मतलब क्या होता है permutation means arrangement क्या होते है मेरे बच्चा अवाज नहीं है क्या होता है अब भी नहीं आई क्या होता है arrangement बेटा इतने फोकस करें लिखें का नहीं कोई अभी कोई भी भी नहीं लिखेंगा arrangement arrangement का मतलब होते है जहां sequence matter करे where sequence matter समझे कुछ समझे नहीं नहीं समझे क्या ना ना मैं sequence series से नहीं sequence क्या है for example मैंने बोला 73 और 37 क्या यह एक ट्रीट होगा यह अलगा ट्रीट होगा पक्का सोच लो अलग है यह एक है 73 और 37 क्या होगा अलग है तो यह sequence matter करता की पीछे होने से yes or no अच्छा काम करते हैं हम एक दो बंदों की team बनाते है person A और person B मैं A भी बोलू या B A बोलू team के अंदर कोई matter करेगा मैंने ट्रीशा रिया बोल दिया या रिया ट्रीशा फरक्या है nothing right जिससा एक line ड्रॉ करते हम तो line को मैं A भी बोलू या B A कोई फरक है दोनों में No, यहां sequence matter कर रहा नहीं, तो permutation क्या चीज होती है जहां sequence matter करे और जहां sequence matter नहीं करता उससे हम बोलते है combination क्या बोलते है मेरे बच्चा इटा मैं को नो properly voice चाहिए properly response चाहिए जितने वनना pages लिखरें सबको मैं दोबारा देदूंगा बिल्कुल नहीं चाहिए ऐसके चीज़े combination इसको बोलते है selection यानि where sequence doesn't matter चलो अब कोशन करते है उसके तुरह समझ जाएगा पड़ो कोशन के कहते है एक बार पढ़िये बटाव और हिंदी explain करिये loud okay पहले इतना इसमें पूछा है how many three digit numbers can be formed from the digits one two three four and five कितने three digit number बन सकते हैं किन से one two three four five से यहां था clear okay three digit number बनाने बटा मेरको में पास है one two three four five condition क्या है if the repetition of the digit is allowed अगर digits क्या हो सके repeat हो सके number of digits कितने नमबर बनाना है three तो तीम प्लेस ही ले ले एक दो तीम बटा हर से वार यह बताओ पहली प्लेस के लिए में पस कितने option है कितने है पांच इन पांच में से कुछ भी रख सकता हूँ अच्छा next आप बताओ बटा next place के लिए कितने option रहे पांच ही है आप बताओ पांच है बिलको सही का पांच ही है बटा क्योंकि repetition allowed है अगर मालो मैंने 4 रखा तो next B4 रख सकता हूँ फिर कितने है तो चलो 5 ही है न कितना हो गया 125 टोटल numbers बन सकते हैं एक और एक और second case देखो repetition of the digit is not allowed अब repeat नहीं हो सकते तो किस से पूछते हैं दोबारा वही opening करते हैं रुप जाओ आप से पूछते हैं पहली place के लिए कितने number हैं में पास आच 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 नेक्स place के लिए क्यों 4 क्यों है repetition allowed नहीं मालो मैंने 1st place पे 3 रख दिया तो क्या दोबारा 3 रख सकते हूं अब कितने रह जाएंगे 4 next के लिए कितने हो गए 5 4 3 कितने 6 3 अब जार एक काम करना यहां पर निकालना अगर आपके बाद 4 डिजिट है और 2 डिजिट नंबर बनाना है 4 डिजिट से है 2 डिजिट नंबर बनाना है पहली place के लिए कितने 4 next के लिए नहीं समझ नहीं है ना repetition इस केस में repetition allowed नहीं है 3 कितने बन रहे टोटल 12 केस काउंट करना 12 ही थे हाँ जी अरे यह तो मैंने आपको cases बना के दिखाएंगे में पर कितने बन सकते हैं टोटल और यहां से यह में को डिरेक्ट पता लग रहा है कि यह तो सारे cases होगए कि यह बनेंगे इस पर सीधा counting आगए कितने टोटल केस बन रहे है बात समझ आई नहीं आई यह नमबर वन डिजिट यह नमबर टू नमबर थ्री 4 5 6 7 8 9 10 11 12 combination combination बताता कि कितने केस बनेंगे अब क्लियर ही अगले वाले में हाँ क्या करें multiply करें फिर हाँ किसी को पोशन क्लियर हुआ इसमें मैंने ऐसे निकाला क्यों पिछले वाले में एक मिनट यह मैंने multiply क्या किया इतने डीट का नमबर बनाने इतने मैंने प्लेस ली और यह देखा कि में पस कितने कितने options available है ठीक है यह चीज मैंने करी आपके डाउट नहीं आपका डाउट कुछ और है यही है पक्का आप बताओ में को और आफ लाइन में आप बताओ सबके सब क्या कहता है चुछ पड़बना पक्राइन क्या कहता है रीड करो बदान आपने रीड करना है और एक्स्पिलें करना है हिंदी में यह बताओ यह वन नमबर और बीजिट इस इस व्यूत लाइट नमब बनाट लब 3-digit even number बनाना है ठीक है किस दिजिट से बटा 1 2 3 4 5 6 से if the digits can be repeated अगर digits क्या हो सके repeat हो सके तो 3 digits के रिए number of 3-digit number 3-digit even number कितनी प्लेस लोंगा बटा मैं 15 अब इते condition क्या है even बटा मैं आपसे पूछता हूं कैसे बटा लगते कोई number even है या और है last digit क्यों ने चाहिए even यह बात सबको clear है तो सबसे पहले मैं condition वाली प्लेस को फिल करूंगा सबसे पहले 3 very good यह और भी आई है अलग 3 बोल रहे है वाह अब बता बिलकुल सही का 3 ही है कैसे बटा लास्ट प्लेस क्यों ने चाहिए even number कब है जब लास्ट का डिजिट even है और लास्ट का डिजिट कौन सा है बटा टू पूर 6 क्योंकि even ही लेना है तो कितने option 3 अब बता first place के लिए कितने option क्यों चे डिजिट रिपीड हो सकती है तो 6 next के लिए 6 कितने होगे बटा 108 clear एक मौका देता हूं question number 3 और 4 करके दिखाओ right now अपने आप चलो question number 3 क्या कहता है आओ मैंनी 4 एक मौन नई मेरे turn नहीं है हरस्यमर explain करिए जल्दी करो बटा चुप हाँ हाँ बिल्कुल देखो how many 4 letter code can be formed using the first 10 letters of English alphabet पहले 10 letter के use करना है और कितने letter code बराने 4 letter code और letter repeat नहीं हो सकते हैं क्या करूंगा बताओ चार places बनाओ न सीधा चार places बनाई फिर पहले place के लिए कितने option 10 अगले के लिए फिर हाँ फाइजर फोर जिरो ओके आँ जी ऑनलेन में डावटे बोलो कि अच्छाने का फर्स नंबर 10 रख दे बड़े यूजिंग कोशन में है के को यह पढ़ता हूं तरब यूजिंग फॉर्स 10 लेटर अफ इंग्लिश अल्फाबेट बिटा इंग्लिश अल्फाबेट गॉट इट ओके कोशन में फोर पढ़ते हैं क्या कहता है हाँ जी पढ़िये कोशन फोर किसके रंदती है अक्षदीप रिट करिये और हिंदी एक्स्पिलिंग करिये फ्पीडली 5D telephone number बनाने है आगे 2 विलकुल वनी 5D telephone numbers can be constructed using the digit 0 to 9 5 digit telephone number बनानी है किसका यूज करके बटा 0 से 9 तब का यहांत क्लियर 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 5 digit बनाना है बटा 1, 2, 3, 4, 5 यह करा क्या condition दे दी if the number starts with 67, अगर number किसे start हो 67, अब बतो क्या करूंगा बटा 5 digit को बनाने 1st place के लिए कितने option कितने, 1 1 या 6 1, बिल्कु सही का बटा जब number 67 से start होना है तब पहली place के लिए कितने option रहेंगे वह 6 ही आ सकता है कोई और आई नहीं सकता next के लिए भी 1, यहां ता clear आप पता आप next के लिए कितने option next के लिए कितने option 6 और 7 रियूज हो गए 8 7 6 8 इंटो 7, 56 56 का हो गए, 336 क्या चीज़? 6 क्यों नहीं आ सकता क्योंकि question ने बोलावा है no digit appears more than once कोई भी digit एक से दादवा repeat नहीं होना चाहिए अरे मेरे बच्चा वो तो number 8 total options clear? okay next question यह question आप अच्पन से पढ़ते हम आए है 1 शिका, it's your turn question number 5 पढ़िये a coin is tossed 3 times एक coin को क्या कर रहे है हम? 3 बारे toss कर रहे है और outcomes को record कर रहे है how many possible outcomes are there वैसी बता दो कितने होंगे class 10 का question है 8 8 8 सीदा, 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 सीदा formula होता है, देखो 2 तरीके से करा रहा हूँ पहला 3 बार उचाल रहे है तो पहले बाले के लिए outcomes के कितने chance है 6 कैसे? बिटे जब एक coin को toss करते हो क्या आते है या तो head your tail दो 2 8 आ गया या दूसरा बच्च्पन से formula पढ़ा है क्या होता है सीदा? 2 की power n तो क्या हो जाएगा बिटे 2 की power 3 8 clear? ओके question number 6 है रुदराक्ष आपकी turn है explain करिए थोड़ा loud मतलब given five flags of different color यानि पांच घंडे है ठीक है आगे उन में से कितने signal उन flags का यूज करें कितने signal बनाई जा सकते हैं पहले मैं signal explain कर दूँ आपको पता होगा different different signals होते है flags के जानते हो Tom and Jerry कितने देखा है अस तक बच्पन मेने Tom and Jerry Tom and Jerry इन देखा है भी शिंचन वाले है ओहो अब शिंचन में अच्छ आपको बताता हूँ आप में से किसी को यह बात पता है कि अगर वाइट जहनडा ऐसे लहरा आजा जाए तो इसका मतलब क्यों होता है peace peace ही नहीं होता है surrender repeat यह बाद जानते हो Tom and Jerry में बढ़ा होता था बहुत बाद टॉम ऐसे करता था और अब पीछे बाद पोपाई में भी होता था एक और बताता हूँ अगर यही जहनडा ब्लैक हो यही और इसके पर स्केलेटन बनाओ तो किसका बाता है पायरेट्स जानते हो बात लाल जंडा हो तो नहीं खतरा एक और एक्जामपल लेता हूँ ट्रेन के लिए सिगनल कर जाता है यह बात पता को हरी जंडी और लाल जंडी सुना होगा सबने यह तो अलगले सिगनल होते हैं उसी तरह इस पर आते वापसी तो फाइफ फ्लैग्स हैं अलगलग कलर के राइट तो पहले ले ल ती दर अब जुना हो ठीक है एक ग्रीन है येलो और वाइट हम पांच कालर कर लेते हैं राइट रेड ब्लू पिंग ग्रीन यलो वाइट अब क्या हुआ यह कैसे हो गए यलो पांच है अब बेटे कितने इक से सिगनल बनाना है बेटे मिरको दो फ्लैग्स का यूस करके ब यह ओपन फर आल बोलो यह देखो वन बिलो दिया दर एक्षुली क्या ओतर ऐसे जंडे लगाए जाते हैं अलग सिगनल होते हैं तो पहले जंडे के लिए कितने ऑप्शन पांच है इन पांच में से कोई भी रख सकता हूं लेट से मैंने यूवी का फेवरिट पिंक रख दिया विल्कुल देख लो पैचान है ना मारको आगे नेक्स के लिए कितने ऑप्शन चार तो कितना देख बटा था फाइव इंट फॉर दाट इस ट्वेंटी वाजटा यह थ है कि फाइंड दा नंबर ओफ डिफ्रेंट सिगनल्स बाइंजिंग अगर फाइव फ्लाइबल अगर फाइव फ्लाइब और कम से कम दो का सिगनल बनाना है बिटा इस एट लीस्ट तू का मतलब क्या हुआ हुआ पहले बताओ तो इत लीस्ट प्लेको इन दो फ्लाइब दो फ्लाइब के सरया深 इस छारऄ आड पांच बोले हां तो आटक battle ए अनी सिगनल्स इतने बनाए जा सकते हैं दो फ्लाइब दो के लिए 5 into 4 3 वाले के लिए 5 into 4 into 3 4 के लिए 5 into 4 into 3 into 2 और फिर 5 into 4 into 3 into 2 into 1 कितना हो के बटा टोल करो तो इसका 320 तो बटा दोबारा समझो signal बनाने ठीक है कितना का यूस करके क्या मतलब इस लिए का बटा at least 2 flags क्या मतलब क्या होता है कम से कम 2 कम से कम 2 मतलब यहीं 2 या 2 से जादा तो कितने flags यूस कर सकते हो 2 कर सकते हो 2 से जादा भी कर सकते हो कितने टीम यूस कर सकते हो 4 यूस कर सकते हो 5 यूस कर सकते हो तो फिर करना क्या है, यूज करो उगा टोल टोल टोल, अच्छा, टोल टोल की करा, तोरी, फाउच फ्लाग, बेटा ये तो रहा, फाइव दिफ्रेंट फ्लाग्स आविलेबल, पाउच फ्लाग्स है में पास, आपने वो पॉइंट ने पढ़ा होगा तब से, इसे करो नोट फिर आगे चलते हम नेक्स एक्साइस पे,